Hi friends, welcome to Mza Study. दोस्तों, अभी जैसा कि Railway Group D का एग्ज़ाम सत्रह तारीख आज से ही चल रहा है, जिसमें 1st Shift और 2nd Shift का एग्ज़ाम हो चुका है और उसके एनालिसिस भी हम लोग करना शुरू कर दिए हैं। तो अभी हम लोग फटाफट देखेंगे कौन सा सवाल किस चैप्टर से कितने सवाल आए, किस टाइप के आए, बल्कि हम पूरे सवाल को ही यहाँ डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आप देखें और फ़ायदा उठाएँ, क्योंकि जिसका भी एग्ज़ाम आने वाला है, होने वाला है, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। यानी अस्सी परसेंट आपको ये समझ में आ जाएगा कि सवाल कैसा पूछेगा, ठीक है, पैटर्न समझ में आ जाएगा, सवाल का लेवल समझ में आ जाएगा और आपको मतलब कि एक आइडिया लग जाएगा किस तरह से बनाना है, ठीक है ना। टाइम टेकन, क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा अगर आपका माइंड सेट नहीं रहेगा पैटर्न कैसा है। तो इसलिए वीडियो को आप देखें, आपको पूरा अंदाज़ा लग जाएगा और आपको विश्वास नहीं होगा कि हमारे वीडियो से Mza Study में जितने भी हमने वीडियो डाले हैं, मैथ्स के हो चाहे आपका जीएस हो, कितना ज़्यादा सवाल मिला है आप देख सकते हैं खुद ही। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैथ्स में हम लोग देख लेते हैं जो जो सवाल हमारे पास आए हैं, मतलब कि किस किस टाइप के सवाल। तो सबसे पहले हम लोग Time And Work वर्क से देख लेते हैं कैसे सवाल आए हैं। तो यानी समय और काम से सवाल ये पूछा था, एक किसी काम को पच्चीस दिन में कर सकते हैं। बहुत ही बेसिक सवाल था, बहुत ही आसान था, आप बिल्कुल आप देखें आपको बहुत फ़ायदा होगा। और सवाल ये था कि ए किसी काम को पच्चीस दिन में कर सकता है, बी उसी काम को तीस दिन में कर सकता है, दोनों मिलकर पाँच दिन तक काम करते हैं, यानी ए प्लस बी दोनों मिलकर पाँच दिन तक काम करते हैं। उसके बाद ए काम छोड़कर चला जाता है, ए पाँच दिन बाद काम छोड़कर चला जाता है। तो पूछा है कि शेष काम कितने दिन में खत्म हो गया। उम्मीद है समझ चुके होंगे सवाल। तो कुछ नहीं करना है, मैंने बताया, आप मेरा वीडियो Time And Work का देख सकते हैं। ऐसा ट्रिक है, बहुत ही आसान, सेकंड में हल वाला ट्रिक है। और ये तो कुछ भी नहीं है सब सवाल, आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके देखें और पूरा मेरा वीडियो देख लीजिए। छोटा छोटा वीडियो है, आप एक बार में चाहे तो देख सकते हैं। अभी काफ़ी टाइम भी है, अगर जिसका अगला एग्ज़ाम होना है वो भी देख सकते हैं और जिसका सोलह अक्टूबर के बाद है वो तो बिल्कुल पूरा देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं टोटल वर्क, यानी हम लोग मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं इसका एलसीएम लेकर, पर सॉरी यहाँ पे बीस था, पच्चीस दिन और बीस दिन में कर सकते हैं, तो इसका एलसीएम लेंगे हंड्रेड हो जाएगा। यानी समझ लीजिए टोटल काम हंड्रेड करना है, पच्चीस करेगा एक दिन में चार काम और बीस करेगा पाँच काम, यानी एक दिन में काम चार करेगा पाँच, यही एफिशिएंसी है। तो टोटल कितना काम हो गया एक दिन में, पाँच चार नौ, पाँच दिन दोनों मिलकर काम करते हैं तो पाँच दिन में पैंतालीस काम हो जाएगा। पैंतालीस घटा देंगे, बचा कितना, तो बचा पचपन काम। पचपन काम को पाँच दिन के बाद तो ए चला जाएगा, बचा कौन, बी, और बी का क्षमता कितना है, एक दिन में पाँच काम करता है, पाँच से भाग दे देंगे, यानी शेष काम ग्यारह दिन में होगा। ये हो गया आंसर। और आपका त्रिभुज से आया था सवाल, side of side of triangle दिया होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल दिया था आठ सेंटीमीटर और पूछा था सवाल area of area of triangle और इसके पेरीमीटर का अनुपात पूछा था, ठीक है, पेरीमीटर का रेशियो पूछा था। तो बस सिंपल है, साइड ऑफ इक्विलेटर यानी समबाहु त्रिभुज का भुजा दिया हुआ था, तो एक भुजा आठ है यानी तीनों होगा, यानी कि ए दिया हुआ है ये, ठीक है। तो इसका समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है root three by four into A square यानी भुजा का स्क्वायर, अनुपात पेरीमीटर कितना होगा तो तीनों को ऐड कर देंगे थ्री ए होगा। अब उसके बाद root three by four A कितना है यानी आठ दिया है भुजा, तो आठ आठ चौंसठ हो जाएगा, अनुपात थ्री इंटू ए, ए कितना है हमारा आठ है, तो आठ से यहाँ से काट देंगे, आठ आठ ही चौंसठ हो जाएगा और यहाँ से चार से कट जाएगा, चार दूना आठ यानी टू रूट थ्री अनुपात तीन आएगा, ये आंसर हो जाएगा। ये बहुत ही आसान सवाल पूछा था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। ये भी सवाल था टू का पावर फोर सॉरी टू का पावर फोर का पावर हाफ और इसका जो है पावर एन दिया हुआ था और इसकी वैल्यू दी हुई थी दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन दी हुई थी। तो अब पूछा एन एन फाइंड एन, एन क्या ज्ञात करें। तो देखिए पावर जो है मल्टीप्लाई हो जाता है, एन टू का पावर फोर है, ये मल्टीप्लाई करेंगे हाफ आ जाएगा, क्योंकि ये हाफ है, काट देंगे तो दो आ जाएगा, यानी टू का पावर टू और फिर यहाँ पे एन है तो ये भी पावर है तो पावर से पावर मल्टीप्लाई होगा यानी टू एन हो जाएगा, टू का पावर टू एन और दो सौ छप्पन जो होता है आठ का पावर एट होता है। देखिए दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन, यानी आप उंगली में गिन सकते हैं दो का पावर एट होता है। तो जब बेस सेम है टू टू तो बेस हट जाएगा, टू का पावर एन यानी सॉरी ये वाला जो है यानी कि जो पावर जो है ना इसको इक्वेट कर देते हैं बराबर आठ, यानी एन की वैल्यू चार आ जाएगा, एन की वैल्यू चार आ जाएगा। इस तरह से आप सेकंड में हल कर सकते हैं, तो बहुत ही आपका टाइम बच जाएगा अगर आपका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर है। तो आप पूरा वीडियो हमारा देख सकते हैं Surds And Indices का। आप फिर से मैं कह रहा हूँ बहुत ही आसान तरीका से बताया है, पूरा आपका पच्चीस में पच्चीस सॉरी पच्चीस में पच्चीस आपका मैथ्स आ जाएगा। और सवाल एलसीएम का बहुत ही आसान आया था, एलसीएम में था चालीस और एक सौ अस्सी का एलसीएम क्या होगा। मैंने एलसीएम एंड HCF के ट्रिक्स में बता दिया एलसीएम निकालने का तरीका। तरीका ये है कि दोनों में जो बड़ा वाला संख्या उसको लेकर टेबल पढ़ेंगे, तो एक सौ अस्सी देखिए चालीस से कटता नहीं है, अगर कटता तो यही एलसीएम होता है, तो कटता नहीं है तो इसका पहाड़ा पढ़ेंगे, तो इसका पहाड़ा होगा एक सौ अस्सी दूना तीन सौ साठ, और तीन सौ साठ क्योंकि चालीस से कटता है मतलब ये हुआ तीन सौ साठ ही एलसीएम होगा। ऐसे सेकंड में हल हो जाएगा। HCF में सवाल ये पूछा था, HCF में कि 108 और 27 का HCF क्या होगा। HCF मतलब होता है वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी हुई संख्या को काट दे, ठीक है, यानी कि दी हुई संख्या को काट दे। तो अब देखेंगे आप सत्ताईस दूना चौवन, जब सत्ताईस दूना चौवन होता है तो चौवन दूना एक सौ आठ, यानी कि सत्ताईस जो है इसको चार बार में डिवाइड कर देगा, यानी कि एक सौ आठ जो है इस सत्ताईस से पूरा पूरा करता है, मतलब HCF यही होगा। अगर इसका LCM पूछता तो ये होता, क्योंकि ये पूरा पूरा कट जा रहा है। कटने वाला LCM होता है, काटने वाला HCF, इस तरह से। चलिए आगे बढ़। अभी इस Square Root से सवाल दो दो सवाल आए थे। सवाल ये था, एक था सवाल बारह फाइव डबल फोर ये था, और दूसरा ये था सवाल, दूसरा सवाल था हमारा सत्रह चौंसठ, ये इसका Square Root क्या होगा। और याद रखिए Square Root का वीडियो हमने दो दिन पहले ही डाला है और उससे दो दो सवाल आए हैं, आप उसमें जाकर देख सकते हैं। दस मिनट का वीडियो है ये, वीडियो आप देख ले, यहाँ पे आपको Square Root निकालना बता दिया जाएगा। दस मिनट का वीडियो है, आपका दो तीन सवाल बन जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। उसी तरह Profit And Loss का सवाल आया था, दिया हुआ था सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य दिया हुआ था आठ सौ अट्ठाईस रुपया और क्रय मूल्य दिया हुआ था सीपी दिया हुआ था सात सौ बीस रुपया। और सवाल पूछा था इसका प्रॉफिट परसेंटेज बताया, तो बहुत सिंपल है, घटा देंगे और कॉस्ट प्राइस पर निकाल लेंगे, तो सिंपल है, ये तो कोई बड़ी बात नहीं। आप Profit And Loss का एक वीडियो देख लीजिए, फर्स्ट पार्ट आपका काम सिंपल यानी कि ग्रुप डी लेवल का कंप्लीट हो जाएगा, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। चलिए ये तो खैर आप बना लेंगे, आगे बढ़ते हैं। सवाल इसमें से अनुपात का पूछ दिया था, ए अनुपात बी दिया हुआ है दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी दिया हुआ है चार अनुपात सात, तो इसका पूछ दिया था ए बी सी, ए अनुपात बी अनुपात सी क्या हुआ। इसका भी वीडियो बन चुका है, यानी रे, रेशियो का वीडियो आप एक ही वीडियो मैंने बनाया है, दो वीडियो, एक प्रोपोर्शनल फाइंड करने का और एक रेशियो, दोनों देख ले आपका काम तमाम हो जाए। एक वीडियो ऐसे काफ़ी है, सिंपल। ये पूछा था कुछ नहीं, यहाँ पे बी और यहाँ पे बी अलग है, यहाँ पे तीन है और यहाँ पे चार है, तो बस इसको चार इस, ये चार इसको दे दीजिए और ये ये तीन इसको दे दीजिए, यानी हमको बराबर करना है बी का वैल्यू, क्योंकि यहाँ तीन है यहाँ चार है, बस इस तरह से। तो यानी चार दूना आठ आ जाएगा, चार तिया बारह, और यहाँ भी तो चार तिया बारह ही आएगा, ये सात तिया इक्कीस। सिंपल है, आप डिटेल से वीडियो देख सकते हैं, यानी आठ बारह इक्कीस आएगा। और एक सवाल था कि अट्ठाईस सौ में क्या जोड़ें यानी क्या ऐड करें कि वो परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, कि परफेक्ट स्क्वायर क्या होगी, तो इस पर आपको मालूम होगा।
तो ये सिंपल है, आपको अगर याद होगा स्क्वायर तो बहुत अच्छी बात है कि 2809 जो है ये तिरपन का स्क्वायर है। मैंने स्क्वायर की ट्रिक बना दिया, आप वहाँ पे जाके वीडियो देख ले, छोटा सा वीडियो है, ठीक है। तो यानी कि 2800 में 9 जोड़ना होगा और यही इसका आंसर होगा, यानी ऑप्शन दिया हुआ होगा, आप वहाँ पे मार देंगे, ठीक है। तो इस तरह के सवाल आ सकते हैं, जो जो सेम आपको पैटर्न को देख लेना, यही पैटर्न पे अगला सवाल आएगा। और मेरा एक एक वीडियो आपके लिए इतना बेनिफिट होगा आप सोच नहीं सकते, आप ज़रूर देख ले एग्जाम देने से पहले। बाकी दो छोटे छोटे परसेंटेज के सवाल आए थे कि तीन एटी वन का कितना परसेंट है, कितना परसेंट है, ये तो आप ऐसी बच्चों की तरह सवाल है। तीन ऊपर रखेंगे इक्यासी नीचे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन नवा तीन सते इक्कीस, यानी हंड्रेड बटा, सॉरी यहाँ पे आप लिख देंगे हंड्रेड बटा ट्वेंटी सेवन परसेंट, या फिर और भी अगर इसको डिवाइड करके आप जैसा ऑप्शन होगा वैसा बना लेंगे। दूसरा एक सवाल ये भी पूछ दिया था कि x का एट्टी वन, एट्टी परसेंट बराबर है एक सौ बीस, तो हंड्रेड मतलब कि x की मान x क्या होगा, यानी x का अस्सी परसेंट एक सौ बीस है तो x का मान बताए। सिंपल अस्सी परसेंट दिया हुआ है, सौ की वैल्यू पूछे है। आप सिंपल आप जानते हैं अस्सी परसेंट का मतलब चार बटा पाँच बराबर है एक सौ बीस, तो पूछा है x की वैल्यू, पाँच ऊपर जाएगा यानी चार से काट देंगे, चार तिया बारह और तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो तीस पचे एक सौ पचास, ये हो जाएगा आंसर x की वैल्यू। एकदम सिंपल परसेंट पूछा है, ठीक है। आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, बहुत ही बेने मतलब फ़ायदेमंद है, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, रोके नहीं रखें क्योंकि एग्ज़ाम करीब है, कम से कम पैटर्न समझ में आ जाए। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको अच्छे अच्छे वीडियो जो कि चुन छाट के हम यहाँ पे लाते हैं, करंट अफेयर्स है, जीके ट्रिक्स है और मैथ ट्रिक्स है, वो उसका फ़ायदा आप उठा सकें। अब हम लोग देखेंगे कि करंट अफेयर्स से यानी जीए से, जनरल अवेयरनेस से क्या क्या सवाल आए थे और जनरल साइंस थे। अब हम लोग देखते हैं, चलिए यहाँ पे जैसे सवाल एक पूछ दिया था कि दो हज़ार सत्रह का पीस के लिए, शांति के लिए नोबेल पुरस्कार किसे मिला था, तो किसे मिला था पीस के लिए, तो आईकैन को, यानी आइकॉन मतलब आईकैन मतलब international campaign for abolish nuclear weapon, ठीक है, यानी कि जो परमाणु हथियार को जो है रोकने के लिए एक संस्था है। और पूछ दिया था नीदरलैंड की राजधानी क्या है, तो राजधानी वाला भी वीडियो हम लोग बनाने ही वाले हैं, उसको भी देखना ना भूलें। तो नीदरलैंड की जो राजधानी है वो है एम्स्टर्डम, ठीक है ना। और मतलब कि एक दो सवाल आपको पूछेगा ही पूछेगा, यानी कि राजधानी कैपिटल के ऊपर, कंट्री एंड कैपिटल। अब जैसे पूछ दिया था, अब सीएम के ऊपर भी सवाल पूछा है, सवाल पूछ दिया त्रिपुरा के सीएम कौन है, तो विप्लव कुमार है, ठीक है। आप इसे, इसका भी वीडियो आजकल में बन जाएगा। और, और गवर्नर यानी कि राज्यपाल का वीडियो हमने बना दिया है, आप उससे देखें, उससे भी एक दो सवाल पूछा गया है। जैसे पूछ दिया गया था बिहार के गवर्नर कौन है, क्योंकि अभी जो चेंज हुए हैं गवर्नर सात आठ राज्यों के, छः सात राज्य के जो नए गवर्नर आए हैं, तो उस हिसाब से इसको सवाल पूछेगा। तो बिहार का पूछ दिया तो पहले सत्यपाल मलिक जी थे, अब जो है लालजी टंडन है और सत्यपाल मलिक वो गवर्नर है जम्मू कश्मीर के, वो भी सवाल में पूछा है। तो याद रखें बिहार के कौन है, लालजी टंडन, और जम्मू कश्मीर के सत्यपाल मलिक। और एक सवाल पूछ दिया था कि उड़ीसा के सीएम कौन है, उड़ीसा के सीएम कौन है, तो उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक, याद रखेंगे नवीन पटनायक जी है, इस चीज़ को याद रखें। और सवाल ये पूछ दिया था कि एप्पल के CEO कौन है, एप्पल जो कंपनी है वो उसके CEO कौन है, तो इसके CEO है टिम कुक। इसकी भी मैंने ट्रिक के साथ वीडियो बना दी है, आप वीडियो को ज़रूर देख लें, आपके एग्जाम के लिए बहुत काफ़ी होगा, ठीक है। तो आप CEO वाला पूरा वीडियो देख लें। और दूसरा ये सवाल पूछ दिया था, और सैमसंग का भी CEO पूछ दिया, उसका भी टिम जी जिम करके थोड़ा लंबा नाम है, उसकी भी मैंने उसी में बता दिया ट्रिक, आप उसमें देख लें। यानी कि CEO से एक दो सवाल आपका आ जाएगा, तो उसको भी वीडियो देख लें। अब आगे बढ़ते, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मैंने हर वो चीज़ जो एग्ज़ाम से रिलेटेड है वीडियो बनाई है और अभी मेरा जारी है, कुछ कुछ जो जैसे जैसे सवाल आता जाएगा वीडियो बनता जाएगा। अब एक सवाल आ गया था सबसे जो है साफ सुथरा यानी स्वच्छ स्टेशन, तो वो जोधपुर में कोई स्टेशन था, उसको आप देख लेंगे थोड़ा सा, यहाँ आपको हिंट्स दे दिया जा रहा है। अच्छा, Brand Ambassador पर जो भी वीडियो मैंने बनाई उसको भी देख लें। एक सवाल Brand Ambassador से एक दो सवाल जरूर पूछेगा, जैसे पूछ दिया था अमेरिकन टूरिस्टर का Brand Ambassador कौन है, इस बार पूछ दिया था, ठीक है ना। और ये सवाल एक था कि लिविंग के लिए यानी रहने के लिए सबसे मतलब कि अच्छी सिटी कौन सी है वर्ल्ड में, इंटरनेशनल वर्ल्ड में, तो वो है वियना है, ठीक है ना, वियना है, इसको याद रखें। और इंडिया में जो है वो है पुणे, इस चीज़ को भी याद रखें, आपको काम देगा, आगे एग्जाम के लिए आपको काम दे सकता है। तो और सवाल पूछा था मानव अधिकार दिवस कब मनाए जाते हैं, तो ये 10 दिसंबर, मैंने ट्रिक भी बताई है 10 का दम, ठीक है ना, 10 दिसंबर, 10 10, ठीक है ना। तो मानव अधिकार आप मेरे वीडियो ज़रूर देख लें, यानी कि मैंने बनाया है महत्वपूर्ण विश्व के महत्वपूर्ण दिवस, वीडियो देख लें पूरा, उसमें से 2-3 सवाल आपका आने वाला है, ठीक है ना। एक सवाल तो ज़रूर आएगा, बाकी हर एक शिफ्ट के लिए कुल मिलाकर 2-3 सवाल आ ही जाएंगे, ठीक है। तो वो वीडियो ज़रूर आप देख लें। दिवस वाला एक और था कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व जल दिवस 22 मार्च को बनाया मनाया जाता है।
और इसके अलावा आपसे पूछ सकता है कि पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, तो बाईस अप्रैल को, ठीक है ना। मैंने पूरी वीडियो बना दी है। ये हमारे करंट अफेयर से रिलेटेड जो है, यानी जनरल अवेयरनेस के सवाल थे। अब हम लोग देखेंगे साइंस सवाल की हम हम क्या क्या आए हैं, तो इसको हम लोग सेपरेट देख लेते हैं ताकि मिक्स नहीं हो जाए, आपको अंदाज़ा लग जाए, पैटर्न समझ में आ जाए। साइंस में आपका सवाल पूछा था कि सबसे बड़ा अंग कौन है, सबसे बड़ा अंग, तो मैंने कल ही वीडियो डाली है मानव शरीर के महत्वपूर्ण तत्व, उसमें से दो तीन सवाल आए हैं, आप विश्वास नहीं कर सकते। आप मेरा वीडियो देख ले, आपको खुद समझ में आ जाए। सबसे बड़ा अंग जो है हमारा लीवर है, यानी कि यकृत, यकृत है, याद रखें। और उसके बाद पूछ सकता है कि कौन है, तो अग्नाशय। मैंने सब बताया, पूरा महत्वपूर्ण फैक्ट, वीडियो को आप ज़रूर देख लें। उसके बाद पूछा था कि ब्रेन जो बना होता है, ब्रेन बना होता है, यानी ब्रेन की जो है इकाई क्या होता है, सॉरी ब्रेन जो किस चीज़ का बना होता है, तो न्यूरॉन का, ठीक है ना, न्यूरॉन का बना होता है। और ये सवाल पूछा था आपका कि कार्बन डायो कार्बन मोनोऑक्साइड का सूत्र क्या है, तो सिंपल है, कार्बन है, कार्बन मोनो, मोनो का मतलब होता है सिंगल, ठीक है ना। मोनोऑक्साइड आपसे पूछा तो बस सीओ होगा, यानी कार्बन ऑक्साइड। अगर डाइऑक्साइड पूछता तो दो लगा देते, सिंपल है। सब वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा, अभी हम लोग तैयार कर रहे हैं इस पर भी वीडियो, जितना भी केमिकल नेम है और केमिकल फॉर्मूला, महत्वपूर्ण जो सवाल आ सकते हैं। वैसे तो हजारों है, लेकिन हजार नहीं पढ़ाना, अभी आपके आपके पास वक्त नहीं है ना, आप उतना पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग चुन के छांट के सवाल के जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है वो ज़रूर बताएंगे। तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। फेसबुक में, व्हाट्सएप में शेयर भी कर दें ताकि उन्हें भी फ़ायदा हो जाए। अब ये पूछ दिया था कि नाइट्रोजन का नाइट्रोजन का आपका एटॉमिक नंबर पूछ दिया था, ठीक है ना। एटॉमिक नंबर भी ध्यान रखें तो महत्वपूर्ण याद रखें, जैसे कि सोने का क्या होता है, सिल्वर का क्या होता है, ठीक है ना। तो नाइट्रोजन का पूछ दिया था, ये सात होता है, याद रखें। और दूसरा जो है आपका सल्फर का भी पूछ दिया था, सल्फर का एटॉमिक नंबर क्या है, तो सल्फर का यानी गंधक का एटॉमिक नंबर सोलह है, याद रखेंगे। ये सब चीज़ महत्वपूर्ण है, दोबारा पूछ भी सकता है, ठीक है। और ब्लड का Ph मान, कल ही मैंने जो मानव शरीर बताया उसमें बता दिया था, ब्लड का Ph मान 7.4 है, ठीक है ना, याद रखें इसको। और पूछ दिया तो वाइन का यानी शराब का Ph मान होता है 2.8 होता है, मतलब कि ये औसतन 2.8 होता है।
और ये भी पूछ दिया था कि NaCl का Ph मान क्या होता है, तो ये सेवन होता है, यानी उदासीन होता है, सोडियम क्लोराइड। इसका नाम क्या है, सोडियम क्लोराइड, ठीक है ना। नाम भी पूछ सकता है, ये शायद पूछा था, उतना ज़्यादा कंफर्म नहीं हो पा रहा है, तो आपको याद रखना है सोडियम क्लोराइड का PH मान सेवन होता है। बाकी सभी के PH मान आप देख ले, मैंने उस पर वीडियो बना दी है, PH मान की ट्रिक के माध्यम से याद कराया है, तो वीडियो आप ज़रूर देख लें, आपका एक दो सवाल बन जाएगा। एक और सवाल था हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर जो है उस इसका उपयोग क्या है, तो हाइड्रोमीटर से क्या नापा जाता है, द्रवों की अपेक्षित घनत्व मापा जाता है, द्रव की अपेक्षित घनत्व मापा जाता है हाइड्रोमीटर से, ठीक है। एक यूनिट पूछ दिया था कि दाब यानी प्रेशर का जो है एसआई यूनिट क्या है, तो प्रेशर का पास्कल है, याद रखें। इसकी भी मैंने ट्रिक बना दी है और पूरा ट्रिक के माध्यम से करीब अच्छा खासा यानी कि लगभग लगभग पूरा का पूरा मैंने जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है बता दिया, आप ज़रूर देख लें। जैसे दाब का, ओजोन लेयर की मोटाई को किस चीज़ में मापा जाता है, एक एक चीज़ की आप ज़रूर उसको देख लें, ठीक है। आपका एक दो नंबर पक्का आ जाएगा, एक वीडियो काफ़ी है आपका। अब एक सवाल पूछ दिया था कि H two S O four का रासायनिक नाम क्या है, तो इसका नाम है सल्फ्यूरिक अम्ल, याद रखें सल्फ्यूरिक अम्ल। और एक सवाल पूछ दिया था कि हेवी वाटर का रासायनिक सूत्र बताएं, ठीक है, हेवी वाटर का रासायनिक सूत्र बताएं, तो ये होता है डी टू ओ, जैसे पानी का एच टू ओ और भारी जल का डी टू ओ, और ये न्यूट्रॉन मंदक होता है, ठीक है ना, इस चीज़ के बारे में आप याद रखें। और ये सवाल था कि एच टू ओ यानी जल में जल में पूछ दिया था हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मात्रा अनुपात क्या होता है, रेशियो क्या होता है, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात होता है वन इस टू एट होता है, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखें। अब और देखते हैं क्या क्या सवाल पूछा था। जैसे पूछ दिया था टीवी का आविष्कार किसने किया, तो जे एल बियर्ड। और आविष्कार आविष्कारक के वीडियो मैंने दो पार्ट में डाल दिए, लगभग सौ से ज़्यादा लगभग आविष्कार आविष्कारक डाल दिए, उसको जरूर देख लें, ठीक है ना। जे एल बियर्ड पूरी डाल दिए, भाप इंजन का किसने आविष्कार किया, कंप्यूटर का किसने किया है, कैलकुलेटर का किसने किया, सब ट्रिक के माध्यम से, कुछ रटना नहीं पड़ेगा, आपको सब याद हो जाएगा, आप ज़रूर वीडियो देख लें। तो इस तरह से आपको अंदाज़ा लग चुका होगा, आपका जैसे ह्यूमन बॉडी से सवाल पूछ रहा है, ठीक है, और आपका एसआई यूनिट से पूछ ले रहा है, नहीं कि जो बेसिक्स है, जितने भी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी जितने भी बेसिक्स है, ज़्यादा नहीं आपको डिटेल में पूछ रहा, बेसिक्स है। जैसे आपने देखा दाब का एसआई मात्रा क्या है, तो आपसे पूछ देगा छोटे छोटी चीज़ों का, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड का रासायनिक सूत्र क्या है, सो सी ओ, भारी जल का रासायनिक सूत्र डी टू ओ, यानी मोटा मोटी चीज़ आपसे पूछ रहा है। बहुत ज़्यादा आपसे ये अपेक्षा नहीं करता कि आप बहुत ज़्यादा जो है साइंस पढ़े हुए हो, ठीक है ना। तो मोटा मोटी आपसे सवाल पूछेगा, पैटर्न आपको समझ में आ चुका होगा। और मैंने लगभग सेवेंटी परसेंट वीडियो डाल दिया, सब आप पार्ट पूरा मैथ्स को लाइन से देखें, पूरा जीके का वीडियो देखें, और आपको करंट अफेयर्स का भी वीडियो अच्छी खासी डाल दी है और वीडियो डालने वाले हैं। जैसे महत्वपूर्ण मतलब सभी राज्य के सीएम को डाल देना है, अभी उसकी वीडियो डाल देंगे, कंट्रीज एंड कैपिटल को डाल देंगे, और भी जो बचे हुए सभी जितने भी सम्मेलन 2018 में हुए, जैसे धर्म धम सम्मेलन आपका राजगीर में हुआ है, बाकी जितने भी सम्मेलन सबका वीडियो बनने वाला है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। फिर ठीक है, तो आपसे जुदा लेते हैं। Thanks for watching.